Hello everyone, welcome back to new video. I hope आप सब ठीक होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर रहे हैं। सो, दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि मैं भी तैयारी कर रहा हूँ, सीईटी का एग्जाम मैंने दिया था और ग्रुप सी का एग्जाम अभी होगा टीयर टू, उसके लिए मैं तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है। सो, मेरा भी फोकस इसी बात पे है कि एग्ज़ाम कैसे होगा और कैसे सिलेक्शन देंगे। सो, उसी के बेस पर जो मैंने सोचा है, जो मैं जो मुझे लग रहा है कैसे एग्ज़ाम होगा, उसके बारे में आपको बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखें क्योंकि मेरे पास कोई यार वो तो है नहीं जो पीछे बोर्ड पे यूज करते हैं टीचर वगैरह समझाने के लिए। मैंने बस आपके लिए क्या कर रखा है, ये जो जॉब की जो है लिस्ट आई थी कल परसों, उसका पीडीएफ मैंने डाउनलोड किया है और उसी के बेस पे आपको बताऊंगा, ठीक है। यदि आपको अच्छा लगे तो कमेंट में बताना और आपके सुझाव भी आप दे सकते हैं, ठीक है, कि कैसे क्या कुछ होने वाला है। सो, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आपको एंड तक देखना होगा कि कैसे ये टीयर टू का एग्जाम लेने वाले हैं। सो, अभी तक जो इन्फॉर्मेशन हमें मिली है न्यूज़पेपर के थ्रू, ऑफिशियली अभी तक कुछ नहीं आया नहीं है। अभी तक जो ग्रुप सी की पोस्ट हैं उनको चौवन फिफ्टी फोर ग्रुप में डिवाइड किया है। जो पचपनवा ग्रुप होगा वो होगा जो टीचर हैं पीजीटी साढ़े सात हज़ार बोल रहे हैं उनके लिए होगा, ठीक है। और हो सकता है कि जब नोटिफिकेशन आए तो एक दो ग्रुप कम या ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। तो जो पहला ग्रुप दिया है सिविल इंजीनियरिंग का, मतलब जेई की पोस्ट के लिए है, जिस, जिसके पास डिप्लोमा है, ठीक है। इसकी क्वालिफिकेशन के बारे में बात करूंगा। दूसरा ग्रुप है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, तीसरा ग्रुप है मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए, ठीक है। तो तीन ग्रुप ये हो गए शुरुआत वाले। इनका जो ग्रेड पे है वो भी ज़्यादा है और अच्छी पोस्ट ये मानी जाती है। तो इसमें जो मिनिमम क्वालिफिकेशन मेरे हिसाब से होनी चाहिए, पॉलिटेक्निक का जो थ्री ईयर डिप्लोमा होता है वो मिनिमम क्वालिफिकेशन है, ठीक है। यदि किसी के पास बीटेक की डिग्री भी है वो भी एलिजिबल इसके लिए हो सकते हैं। एक कंडीशन है इसमें इसके लिए, जब मिनिमम क्वालिफिकेशन इसकी डिप्लोमा है, थ्री ईयर डिप्लोमा, तो बीटेक भी दो प्रकार से होती है, एक तो डिप्लोमा के बाद और एक होती है ट्वेल्थ के बाद। तो जो बच्चे ट्वेल्थ के बाद बीटेक कर रखी है जिन्होंने, शायद वो इसके लिए अप्लाई ना कर पाएँ, शायद बोल रहा हूँ मैं, हो सकता है कि ये नोटिफिकेशन आने के बाद पता चले, ठीक है, क्योंकि मिनिमम क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं है जो कि डिप्लोमा है। तो ये इस बात का आपको ध्यान रखना है। और जो आगे ग्रुप आपने देख ही लिए होंगे, जो फोर्थ ग्रुप है कंप्यूटर कंप्यूटर टेक्नीशियन का है, आर के आर्किटेक्चरल सहायक है, अकाउंट पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के हैं। अकाउंट में देखिए, अकाउंट की जो पोस्ट है, एग्जाम लेवल आपका एम कॉम के बेस पे होगा, ठीक है, जिसके पास एम कॉम की डिग्री है तो वो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो ये तो आपको देख ही लिया होगा कि क्वालिफिकेशन क्या होने वाली है और कैसे एग्जाम होगा। अब मैं बताता हूँ कि पहले कौन से ग्रुप का एग्जाम गवर्नमेंट लेना चाहती है और जो सरकार चाहती है कि मैक्सिमम बच्चों को मौका मिले, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे एग्जाम को दे पाएँ, तो इसके लिए जो ग्रुप दिए हुए हैं सीरियल वाइज में, ऐसे ही एग्जाम लिया जाएगा। मान लो पहले जो शुरुआत होगी पेपर लेने की टीयर टू की, वो पहले ग्रुप से होगी, क्योंकि जब सिविल का पहला ग्रुप, इलेक्ट्रॉनिक्स का दूसरा और मैकेनिकल मैकेनिकल का तीसरा ग्रुप है, जब ये बच्चे अप्लाई करेंगे इनके लिए फॉर्म एक साथ इनके भरवाए जाएंगे। और मान लो मेरे पास सिविल का डिप्लोमा है तो मैं सिविल के फॉर्म भरूंगा, ठीक है, और किसी के पास मैकेनिकल का तो मैकेनिकल का भरेगा। इसमें वो भी नहीं है कि किसी एक बच्चे का एक ही दिन एग्जाम हो जाए दो पोस्ट के लिए, वो भी नहीं है, क्योंकि सबके पास अलग अलग क्वालिफिकेशन है। तो इनका एग्जाम पहले मतलब जो सीरियल वाइज दिया है तो पहले दिन होगा मतलब शुरुआत शुरुआत में होगा पहले ग्रुप का, फिर दूसरे ग्रुप का या तीसरे ग्रुप का, एक साथ भी तीनों ग्रुप का एग्जाम हो सकता है एक ही दिन में, ठीक है। और बच्चे कम होंगे, फोर टाइम्स ही बुलाएंगे जितनी वैकेंसी होगी उसके हिसाब से, ठीक है। और जो रिजल्ट है, रिजल्ट भी साथ साथ ये यदि देना चाहें तो दे सकते हैं, क्योंकि शुरुआत में दिन का एग्ज़ाम हो जाए तो बीस पच्चीस दिन में रिजल्ट भी आने की पूरी संभावना है उसके बाद, और साथ साथ में फिर अगले ग्रुप के वो लेते रहेंगे। अब मान लो किसी के पास ये कोई जई लग गया, ठीक है, तो वो आगे पटवारी या क्लर्क वाली पोस्ट में क्यों जाएगा, ये सोचने की बात है। और जाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि उसको जो रोज़गार की बात हम करें वो तो मिल चुकी है, ठीक है। और आगे यदि मतलब कोई सही बंदा है, अच्छे सोच वाला बंदा है, तो वो तो यही सोचेगा कि मेरे पास तो मुझे जॉब मिल गई, अब मैं आगे का क्यों ख़राब करूँ, वो भी मतलब किसी दूसरे बच्चे को उसमें पार्टिसिपेट करने का मौका मिल जाएगा। तो इसी प्रकार इन्होंने जो ग्रुप का सीरियल वाइज ऑर्डर रखा है, ये बिल्कुल सोच समझ के रखा है। और लास्ट में जो हमारे ग्रुप हैं तिरपनवा और बावनवा, मतलब जो हायर ग्रेजुएट लेवल के हैं और हायर सेकेंडरी यानी ट्वेल्थ लेवल के हैं, इनके लिए बच्चे कट जाएंगे। मतलब जो ऊपर वाले तो लग जाएंगे ऊपरले ग्रुप में, जो नीचे वाले रहेंगे ना, मतलब पचास पचपन नंबर वाले जो बोल रहे हैं, वो भी इनमें आ सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑर्डर इनका रह सकता है एग्जाम लेने का। बाकी ये तो मेरी अपनी थिंकिंग है, बाकी सरकार क्या सोचती है वो अलग डिपेंड करेगा, ठीक है। उस पर जब नोटिफिकेशन आएगा उसमें क्या लिखा होगा। बाकी ये सही रहेगा अगर ऐसा ही लें, मतलब पहले ग्रुप का पहले दिन, मतलब जब भी लें, मतलब शुरुआत में एग्जाम पहले हो, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, और लास्ट में जो होगा पुलिस का, पुलिस का इन्होंने रखा है शायद चौवनवा ग्रुप है फीमेल और मेल कांस्टेबल का। तो इस ग्रुप में छः हज़ार वैकेंसी हैं, तो छः चौका चौबीस हज़ार बच्चे वो होंगे जो बिल्कुल मतलब नीचे जिनका रैंक या फिर आप मार्क्स लगा लीजिए, वो इसमें अवेलेबल रहेंगे, क्योंकि जो ऊपर वाली पोस्ट हैं उनमें तो बच्चे लग चुके हैं, ठीक है। तो ये इसमें I think इनकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए जहाँ तक मुझे लग रहा है। बाकी आप अपने सुझाव दे सकते हैं, और कोई भी डाउट हो, आपकी क्वेरी हो तो मेरे पास कमेंट में या टेलीग्राम के जरिए मेरे से आप पूछ सकते हैं, लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में। एक डाउट और आप सभी का मेरे पास आ रहा था और मुझे भी लग रहा है, जो हमारा बावनवा ग्रुप है कॉमन ग्रेजुएट लेवल का, ठीक है, इसमें काफ़ी पोस्ट हैं, जैसे असिस्टेंट के अठारह पद हैं, असिस्टेंट के फिर छः पद हैं, assistant food and supply inspector के छब्बीस हैं, असिस्टेंट लाइब्रेरियन का एक है। तो काफ़ी पोस्ट हैं इसमें। टोटल जो इसमें पद हैं वो है लगभग तीन हज़ार दो सौ सड़सठ पद हैं इसमें, जो हायर जो कॉमन ग्रेजुएट लेवल के हैं, ठीक है। तो जो पोस्ट होगी वो तो इनका शायद एक एग्जाम लिया जाए, जो बावना ग्रुप है एक एग्जाम होगा इसका, और हमसे फिर प्रेफरेंस भराई जाएगी कि आपको पहली चॉइस में कौन सी जॉब लेनी है। मान लो मैंने पहले पटवारी भर दिया, फिर ग्राम सेवक भर दिया, फिर एक्साइज इंस्पेक्टर भर दिया, तो मेरे जो मार्क्स होंगे ना उस एग्जाम में, उसके अकॉर्डिंग मुझे वो जॉब दे दी जाएगी, ठीक है। तो कॉमन एग्जाम होगा इन सभी का, और बाकी देखो क्या जैसे टैक्सेशन इंस्पेक्टर है उसका सिलेबस अलग से क्या रखेंगे ये, ठीक है। और मान लो पटवारी का फिर आ गया, यदि कॉमन एग्जाम लेंगे तो यदि पटवारी के एग्जाम में वो डालेंगे कुछ पंचायती राज का, तो टैक्सेशन वाला कहेगा टैक्सेशन वाला कि ये तो मेरा सिलेबस है ही नहीं। अगर टैक्स वाला डालेगा तो पटवारी वाला कहेगा कि मैं ये मेरा सिलेबस है नहीं, ठीक है। तो इसका शायद एक एग्जाम ले कॉमन, जो जनरल हम पढ़ रहे हैं वही इसमें आएगा, और उसके बाद आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको जॉब वो दे दी जाएगी। तो इसमें ऐसा होगा। बाकी ऐसा ही जो हायर सेकेंडरी वाला है, ट्वेल्थ लेवल वाला है, इसमें होने वाला है।